Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं शेयर कर रही हूँ अपने navratri के 9 दिन के व्रत में से एक दिन आपके साथ। तो यहाँ मैंने रागी का आटा लिया है, उसमें धनिया डाल रही हूँ, जीरा डाल रही हूँ, सेंधा नमक, हरी मिर्च और थोड़ा प्रोटीन के लिए पनीर डाल रही हूँ। वैसे तो रागी का आटा वैसे ही बहुत अच्छा रिच कैल्शियम, प्रोटीन, मिनरल्स सबसे भरपूर है, पर उसको और रिच करेंगे। सुपर फूड की श्रेणी में आता है रागी का आटा। और मैं सेकेंड टाइम navratri का व्रत 9 दिन का रख रही हूँ और मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा है कि मेरे में एनर्जी कम है या कुछ भी है, बट मैं 9 दिन आपके साथ अपना लाइफस्टाइल नहीं शेयर कर पा रही हूँ, तो मैं आपको एक या 2 दिन का शेयर करके ज़रूर दिखाऊंगी। तो यहाँ मैंने सब कुछ पानी से घोल के आटा लगा लिया था और इधर मैंने दही में सिंपल खीरा ग्रेट करके काला, सॉरी सेंधा नमक डाल के एक रायता बना लिया है। अब जब मैंने रोटी बनाई थी वो रागी के आटे, शायद मंडुआ भी बोलते हैं और भी बहुत सारा नाम होगा, इसमें पानी लगा के मैं इसको रोटी का शेप दे रही हूँ। अभी चूंकि इसको बेल नहीं सकते हैं क्योंकि ये टूट जाएगी, तो हमें ऐसे ही हथेली से पानी लगा के इसको थोड़ा बढ़ाना पड़ता है। और हम इसको पन्नी पे डाल के भी फैला सकते हैं, बट चूंकि अब व्रत का है तो मैं अवॉइड करती हूँ। तो ऐसे हाथ से आप बहुत ईजिली हो जाता है, ये देखिए, और ये बहुत अच्छे से निकल के आएगा। हमें दोनों तरफ से अच्छे से सेक के नॉर्मल जैसे रोटी सेकते हैं आप वैसे ही ये सिक जाती है। मुझे लगा था मैं 2 डाल लूँगी इसमें, इसलिए साइड में चली गई, बट कोई नहीं। ये देखिए आराम से पहले आप इसको स्पैचुला से पलट लीजिए, दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाएगी। फिर हम इसको जैसे नॉर्मल रोटी अपनी आंच पे सेकते हैं वैसे सेक लीजिए, वरना बहुत लोग जैसे कपड़े से दबा दबा के रोटी तवे पे सेकते हैं, आप वैसे भी सेक सकते हैं। तो navratri में ऐसा हमें बिल्कुल नहीं रहना है कि हमें बिल्कुल भूखे रहना है और हम navratri का व्रत करें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। बहुत लोग सिर्फ मीठा खा के रहते हैं, बहुत लोग एक टाइम नमक खाते हैं, बट चूँकि शुगर बीपी वाले बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनको ये सब नहीं हो पाता, तो आप प्रॉपर मील लीजिए, हेल्दी मील लीजिए, डीप फ्राइड मत लीजिए। प्रोटीन है, कार्ब्स है, मिनरल्स, आप सभी कुछ फाइबर है, आपको ज़रूर लेना चाहिए। तो एक हेल्दी डाइट फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए मेरी लंच की थाली रेडी है। मैंने रायता ले लिया, प्रोटीन हो गया और उसमें खीरा हो गया तो फाइबर हो गया। मैंने pumpkin ki sabji बनाई थी, इसकी रेसिपी ऑलरेडी मैं डाली हूँ या डालूंगी शायद मैं भूल रही हूँ। और ये रही मेरी रागी की रोटी देसी घी के साथ। ये पूरा कंप्लीट थाली मेरी रेडी है। pumpkin ki sabji में भी बहुत रिच फाइबर है, मैंने मूंगफली भी डाली है, तो ये संपूर्ण आहार एक तरह से हो गया पूरा।
फिर मैं डिनर में बहुत सिंपल ले रही हूँ, मैं रोटी वगैरह बिल्कुल नहीं ले रही हूँ। मैंने वही लौकी का रायता बनाया है, सुबह मैंने कुकुम्बर का रायता बनाया था, वैसे ही लौकी का रायता बनाया है और लौकी की सब्जी बनाई है। सिंपल घी में जीरा डाल के छौंक लिया है, नींबू डाला है।
ऐसे मैं
navratri के फास्ट को रह रही हूँ, अच्छे से फाइबर ले रही हूँ, कर्ड ले रही हूँ, प्रोटीन ले रही हूँ, जिससे कि मुझे कमजोरी नहीं लगे और मेरा 9 दिन अच्छे से जाए। Bye bye guys, stay healthy, happy navratri.